जय हिंद दोस्तों। देखिए अभी आप लोगों के लिए टोटल 3 बहुत ही बढ़िया सरकारी वैकेंसी निकल के आ चुका है और ये तीनों जो वैकेंसी है ना दोस्तों, ये निकाला गया है केवल 10th level पर, ठीक है। 10th पास आप होने चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए। इसका अप्लाई अभी चालू हो रहा है। तीनों में से किसी एक में दोस्तों आपको इस बार पक्का नौकरी लेना है। अप्लाई तो ऐसे तीनों को अप्लाई कर दीजिएगा, लेकिन किसी न किसी एक में आपको अपने आप को सेट कर देना है। काफ़ी बढ़िया विभाग है केंद्र सरकार का दोस्तों, अस्थाई वैकेंसी है, डिपार्टमेंट भी बहुत बढ़िया आपको मिलेगा, छुट्टी वगैरह सैलरी वगैरह मस्त मिलेगा। तो इन वैकेंसी के लिए आप फॉर्म भरिएगा, तैयारी कीजिएगा, मेहनत कीजिएगा और नौकरी जरूर से जरूर लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए कि ये कौन कौन सा वैकेंसी है, A to Z 1 2 3 हम बताएंगे। वीडियो को थोड़ा देख लीजिए, समझ लीजिए, जान लीजिए, बूझ लीजिए और अंत तक जरूर देखिएगा। और चैनल पर यदि आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले समय में दोस्तों जो भी वैकेंसी अपडेट आंसर की कट ऑफ निकलेगा ना, सबका वीडियो आपको हम बनाकर देते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए 10th level top 3 new recruitment 2024 की हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों। अभी जो सबसे पहले एक नंबर का जो वैकेंसी निकाला गया है, इसका विभाग देखिए, इसका विभाग जो है ये भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत है, ठीक है, जिसको बोलते हैं एजुकेशन मिनिस्ट्री के अंतर्गत ही आता है। ये जो वैकेंसी निकला है ना, NVS Navodaya Vidyalaya समिति की तरफ से, यानी नवोदय स्कूल में आपका पोस्टिंग होगा, ठीक है, या फिर नवोदय का जो भी हेडक्वार्टर है वहां पर आपको पोस्टिंग होगा। हम लोग बात करें दोस्तों NVS मतलब नवोदय विद्यालय समिति, जिसपे MTS multitasking staff का वैकेंसी है। योग्यता मांगा है केवल 10वीं पास, ठीक ना, योग्यता मांगा है 10th पास, इसके अलावा एक्स्ट्रा कुछ भी इस पे जरूरत नहीं है। अब बात कर लेते हैं कि उम्र कितना मांगा है। तो देखिए उम्र इस पे मांगा है कम से कम 18 साल, अधिक से अधिक 27 साल। ये किसका, ये जनरल का हम बता रहे हैं। यदि आप OBC है ना तो आपको 3 साल उम्र में छूट मिलेगा। यदि आप SC ST हैं तो आपको 5 साल का उम्र में छूट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अप्लाई की बात करेंगे, इसका अप्लाई कब से होगा, तो देखिए इसका अप्लाई होगा दोस्तों 22 मार्च से लेकर के 30 अप्रैल तक। तो काफ़ी लंबा समय दिया है फॉर्म भरने के लिए, याद करके भर दीजिएगा, ठीक है। हालांकि इस पे फी दोस्तों थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन विभाग भी बढ़िया है, ठीक है। फी थोड़ा सा ज़्यादा है, फी मांगा है 1000 रुपया जनरल OBC EWS से, बाकी का पेमेंट इस पे नहीं लेगा, ठीक है।
1000 रुपये पेमेंट आपको करना होगा। वैकेंसी भी बहुत कम है, टोटल 1377 वैकेंसी है, जिसमें से MTS का दोस्तों केवल 19 सीट है। बाकी यदि आप 12th पास हैं तो उस पर लगभग 400 दोस्तों आपका सीट है जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट क्लर्क का, ठीक है। बाकी यदि आपने 12th science से किया है तो लैब अटेंडेंट का भी उस पर पोस्ट है, आप अप्लाई कर सकते हैं। तो कई तरह का सीट है, टोटल 1377 वैकेंसी है, उसमें से 19 वैकेंसी 10th level पर है जो कि है MTS का। तो आप यहाँ पर फॉर्म को भरिएगा। कंपटीशन जाहिर से बात कम होगी, ऐसा इसलिए हम बोल रहे हैं क्योंकि इस पोस्ट के लिए एक तो सीट बहुत कम है। आप भी एक बार अप्लाई करने से पहले जरूर सोचिएगा कि हम क्यों भर रहे हैं, बहुत कम सीट है। दूसरा, इतना ज़्यादा पेमेंट मांग रहा है, बहुत सारे विद्यार्थी नहीं अप्लाई करेंगे, तो इस जगह आपके पास स्कोप है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया मौका है। यदि सब यही सोच रहा है कि नहीं भरेंगे, कम सीट है, ज़्यादा पैसा मांग रहा है, तो कोई तो अप्लाई करेगा ना, और उसी में कंपटीशन होगा, तो उसी में से जिसका तैयारी अच्छा खासा होगा उसका नौकरी हो जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया बात है, ठीक है। ये वैकेंसी हो गया, ठीक है दोस्तों। चलिए वैकेंसी नंबर 2 की बात कर लेते हैं। विभाग इसका देखिए, तो इसका विभाग है दोस्तों भारतीय रेलवे, ठीक है। इंडियन रेलवे में दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं RPF का, ठीक है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स या रेलवे पुलिस फोर्स, इसकी बम्पर पदों पर वैकेंसी का सूचना जारी हो गया है, ठीक है। योग्यता जो है, योग्यता मांगा है केवल 10th पास, सभी विद्यार्थी यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। समझ में आ गया। इसका भी वैकेंसी निकल के आ गया है। उम्र दोस्तों इन्होंने बहुत बढ़िया काम किया है। उम्र इस पे 18 से 25 साल एज होता है RPF constable के लिए, ठीक है। लेकिन इन्होंने इस बार 25 नहीं रखा है, इस बार रखा है 28 साल, ठीक है। एज में 3 साल सबको छूट मिला है। प्लस में जो जो OBC है उनको 3 साल उम्र में छूट दिया है, और जो जो विद्यार्थी SC ST categories हैं उनको 5 साल का उम्र में छूट मिलेगा। समझ में आया? ये है RPF का एज लिमिट, कांस्टेबल का हम बता रहे हैं। यदि आप SI के लिए भरोगे तो आप यहाँ पर कम से कम 20 साल आपका होना चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अप्लाई, इसका अप्लाई कब से होगा? तो देखिए 15 अप्रैल 2024 ऑनलाइन चालू होगा, 14 मई 2024 को खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो बता दिया है पहले कि इस दिन वैकेंसी आएगा, इस दिन खत्म हो जाएगा, तो आप लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिएगा, जैसे ही वैकेंसी जारी होगा भर दीजिएगा फटाक से, ठीक है। अब फी की बात करेंगे, इस पे फी उतना नहीं मांग रहा है, 500 रुपये लगेगा दोस्तों जनरल OBC EWS, SC ST और महिलाओं का 250 लगेगा। एग्जाम में यदि आप बैठिएगा तो 400 रिफंड भी हो जाएगा। कितना वापस हो जाएगा? 400 आपका वापस कर देगा, लेकिन एग्जाम में बैठना होगा। आप फॉर्म भर दिए और एग्जाम में नहीं जाइएगा, एब्सेंट हो जाइएगा, तो आपका इस पर पैसा चला जाएगा, ठीक है, आपको वापस नहीं मिलेगा। एग्जाम में बैठना होगा, वहाँ अटेंडेंस बनाना होगा, आपको एग्जाम में अपीयर होना होगा, तभी आपका पैसा वापस होगा कुछ दिन बाद, वो भी तुरंत नहीं, ठीक है। तो ये है आरपीएफ की वैकेंसी, 10th level की काफ़ी बढ़िया जॉब है, आप इसकी तैयारी अभी से चालू कर दीजिए। जीके, रीजनिंग, साइंस और मैथ, यही तो पढ़ना है, तो आरपीएफ बहुत बढ़िया वैकेंसी है। 3 नंबर का जो वैकेंसी है दोस्तों, देखिए 3 नंबर का वैकेंसी है ना, ये भी बहुत मस्त वैकेंसी है। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक बात बोलना चाहेंगे दोस्तों कि ये जो हमारे चैनल है Mohan Sir, इस पर आपको हम जॉब वैकेंसी ये सब का अपडेट तो देते ही देते हैं। तो इसका मेन पर्पस क्या है, आप भी अर्निंग करना चाहते हैं, भविष्य में सेटल होना चाहते हैं। तो दोस्तों मैंने मेरा एक चैनल था MK4 study, जिस पर मैं कुछ कुछ वीडियो अपलोड करता था, लेकिन मैंने उस पर एक नए कैटेगरी का वीडियो अपलोड करना चालू कर दिया है। जैसे कि आप किस किस तरीके से पैसे अर्न कर सकते हैं, या फिर यूट्यूब पर कैसे वीडियो अपलोड कर सकते हैं उससे अर्निंग कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे कैसे वायरल हो सकते हैं, वगैरह वगैरह टिप्स और ट्रिक्स मैं दे रहा हूँ वहाँ पर MK4 study channel पर। तो उस चैनल से भी आप लोग जुड़ जाइएगा, ठीक है। आपको लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर दोस्तों आप सर्च कर लीजिएगा MK4 study, वहाँ पर आपको कई प्रकार से ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे, तो आप उससे जाकर के जुड़िएगा ज़रूर, ठीक है। तो देखिए विभाग हम लोग बात करें दोस्तों, SSC MTS 2024 most awaited vacancy है। यदि आप इसका तैयारी कर रहे हो तो आप इसको भी भूलना मत, इसको भी भर देना, क्योंकि एक ही चीज है दोनों। MTS यहाँ है नवोदय विद्यालय में, और यहाँ जो MTS होगा ये MTS किस विभाग में आपको मिलेगा ये आपको अभी पता नहीं, ये SSC निकाल रही है। आपको केंद्र सरकार के किसी भी विभाग में, किसी भी मंत्रालय में यहाँ से आप जा सकते हैं SSC MTS के माध्यम से, ठीक है। तो देखिए SSC MTS में पहले उम्र की बात करेंगे तो इस पर उम्र मांगेगा 18 से 25 साल और 27 साल, क्योंकि MTS और हवलदार दो तरह का वैकेंसी निकलता है, दोनों का अलग अलग एज लिमिट रहता है। सभी OBC को 3 साल उम्र में छूट मिलेगा, सभी SC ST को 5 साल की उम्र में छूट देखने को मिल जाएगा। योग्यता देख लेते हैं, तो योग्यता होना चाहिए 10th पास, साधारण सा 10th पास है तो आप यहाँ अप्लाई कर दीजिएगा। समझ में आ गया। अप्लाई डेट की बात करेंगे तो देखिए दोस्तों, इसका अप्लाई SSC के कैलेंडर में स्पष्ट रूप से जारी कर दिया गया है। जून महीने में दोस्तों इसका अप्लाई चालू होगा, ठीक है। एक बार देख लीजिएगा मई है कि जून है, ठीक है। तो मतलब बहुत जल्द इसका अप्लाई चालू हो रहा है। जून 2024 में फॉर्म आएगा। अभी थोड़ा सा टाइम है, लेकिन डिले मत कीजिएगा आप लोग तैयारी के लिए। तैयारी को अभी से चालू कीजिए, तब आप सही टाइम पे जॉब इस पे ले सकते हैं। इस पे बात करेंगे फ़ी का दोस्तों, तो फ़ी इस पे जनरल OBC EWS का 100 रुपये लगता है, बाकी SC ST महिलाओं का और PH candidate का पैसा भी नहीं लगता है। 0-0 में फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो SSC MTS is the best vacancy for every 10th pass student, ठीक है। 10th पास विद्यार्थी हो तो इन तीनों के लिए तो एकदम 100%।
100% आपको फॉर्म भरना चाहिए तीनों के लिए। इसको भी भरो, इसको भी भरो और इसको भी भरो। जिस जिस विद्यार्थियों को लगता है कि हम इस पर नहीं भरेंगे, सीट कम है, पैसा ज़्यादा है, आप ये दोनों को डेफिनेटली भरो, ठीक है, क्योंकि इसमें थोड़ा पैसा तो ज़्यादा लग रहा है, ये बात तो सही है। और यदि आप SC ST महिला हो तब तो आप भर ही सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसे ये शिक्षा विभाग का वैकेंसी, कंपटीशन इस पर कम रहेगा, ऑब्वियसली कंपटीशन इस पर कम होगा, लेकिन इस समय कंपटीशन थोड़ा सा ज़्यादा है। ये सबकी नज़र में है और ये सबकी नज़र में नहीं है, समझ में आया? तो ये हम वैकेंसी के बारे में आपको बताएं। और भी वैकेंसी आएगा 10th level, 12th level, graduation level का, सबके बारे में वीडियो आप लोगों को बना करके देते रहेंगे। तो चैनल को याद करके सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी कॉल पे प्रेस करके रखिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।